हाय फ्रेंड्स, मैं हूँ Bharti और वेलकम है आपका मेरे चैनल पर। अगर आपको मेरी वीडियोस अच्छी लगती हैं तो प्लीज़ लाइक ज़रूर करें और अगर आपने अभी तक मेरा चैनल जो है सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो यहाँ पर मैं आपको दिखा रही हूँ धनिया की सीड्स और ये मैंने कल ही सारा जो गार्डनिंग का सामान है कुछ लिया था, शॉपिंग की थी और ये है डबल पिटूनिया की सीड्स और ये सारे मिक्स वैरायटी है, ऐसा इस पर लिखा हुआ है और दुकान वाले ने भी यही बोला था। लेकिन जब इसको मैं ग्रो करूँगी और उसके बाद क्या रिज़ल्ट आएगा वो उसके बाद पता चलेगा। तो एमआरपी इसकी एटी है, लेकिन फिफ्टी में ये मुझे मिला है और इसकी बैक साइड पे सारी इसकी इंस्ट्रक्शंस जो है लिखी होती हैं, तो आप इसको फॉलो करके जो है ग्रो कर सकते हो। तो इजीली ये ग्रो हो जाते हैं। और उसके बाद मैंने ये तीन हैंगिंग जो है पॉट लिए हैं, तो ये बहुत ही अच्छे लगे मुझे। फिफ्टी में ये मुझे मिला है एक पॉट, तो सिक्सटी बोल रहे थे लेकिन फिफ्टी में मैंने जो है इसको लिया है। तो क्वालिटी इसकी अच्छी है और इसकी जो चेन है उसकी क्वालिटी भी अच्छी है। उसके बाद ये जो बोनसाई टाइप के या लंबे वाले पॉट जो हैं, ये मुझे एटी में एक मिला है। इसकी जो डेप्थ है टेन इंच की है, तो इसमें मैं पिटूनिया और और भी कुछ जो है प्लांट्स लगाऊंगी। तो इसमें होल नहीं है, होल करने पड़ते हैं। तो इसको मैं इसमें चार पांच होल करूँगी ताकि इसमें पानी रुके नहीं। और ये है प्याज, और प्याज की ये पनीरी है। तो प्याज अभी सौ रुपये किलो बिक रहे हैं, तो प्याज बहुत महंगे हैं। तो थोड़ा सा मैं लेट हो गई इसको लाने में, लेकिन मुझे टाइम नहीं मिल रहा था, तो अभी मैं इसको लगा लूँगी। और ये है ज़ेरेनियम के प्लांट्स, ये मैं कुछ दिन पहले लाई थी, तो उन्होंने बोला है कि ये तीन कलर में है। अब आ, क्या तीन कलर निकलते हैं या नहीं ये बाद में पता चलेगा। तो ये सारे तीनों हैंगिंग पॉट्स में मैं लगाऊंगी, क्योंकि ये हैंगिंग पॉट्स में लगे हुए बहुत खूबसूरत लगते हैं। और ये है एक छोटा सा स्ट्रॉबेरी का प्लांट, इस पर स्ट्रॉबेरी भी लगी हुई है। तो इसको जो है मैं दस इंच के पॉट्स में पॉट में लगाऊंगी। तो अभी मैं इसको एक ही लाई हूँ, तो अभी मैं इसको ट्राई करूँगी। मैं इसको फ़र्स्ट टाइम लाई हूँ। तो ये जो हैंगिंग वाले पॉट्स है, इसमें जो होल है थोड़ा ऊपर करके है, तो इस नीचे मैं इसके नीचे स्टोन डाल दूँगी, जिससे कि इसकी एक अच्छी सरफेस बन जाएगी और पानी जमा नहीं होगा। तो यहाँ पर मैंने जो है इसमें स्ट्रॉबेरी शिफ्ट कर दी है, ट्रांसप्लांट कर दी है, और इसके दोनों साइड पर जो है पिटूनिया की छोटी छोटी पॉट्स जो, पौध जो है मैं लाई थी वो लगा दी है। और ये देखिए छोटी छोटी इसकी प्लांट में ही इसकी जो फ्लावरिंग स्टार्ट हो गई है। तो मुझे पंद्रह दिन हो गए इसको लाए हुए और इसमें जो है फ्लावरिंग स्टार्ट हो गई है। तो इसके एक सेंटर में भी मैं ऐसे ही लगा दूँगी। तो ये पिटूनिया जो है बहुत ही खूबसूरत प्लांट होता है और बहुत ही चीप रेट में आपको मिल जाता है। और यहाँ मैंने अपने हैंगिंग प्लांटर में ये सारे जो है जेरेनियम के प्लांट्स लगा दिए हैं और जो धनिया के सीड्स हैं यहाँ पर मैंने अलग से लगा दिए हैं। और ये टमाटर के पौधे हैं तो ये मैंने एक रुपए में लिया था। तो ये भी मैंने पिटूनिया की पौध के साथ ही लाई थी। और यहाँ पे देखिए मैंने प्याज को इस तरह से लगाया है। तो एक तो ये थोड़ा सा गार्निशिंग का और टेस्ट का काम करेगा, ऊपर से जैसे प्याज महंगे हैं तो आप सब्ज़ी में इस तरह से यूज़ कर सकते हो। और ये सारे जो है मैंने धनिया लगा दिया है, ये जो मेथी लगी हुई है इसके बीच में। और ये सारी मूलियाँ लगी हुई हैं, देखिए मूलियाँ बहुत ही खूबसूरत हैं, घर की लगी हुई। तो मैंने तीन चार इसमें से निकाली भी थी। तो टेस्ट अभी थोड़ा सा कड़वा है, लेकिन देखने में बहुत ही अच्छी लग रही थी। और ये टमाटर के हैं प्लांट्स, इनमें फ्लावरिंग भी हो रही है। तो यहाँ पे आ, मैंने टेरेस के बीच में एक ऐसे सर्कल सा बनाकर इसमें मिट्टी भर दी है। ये मिट्टी मेरे पास काफ़ी टाइम से पड़ी हुई थी ऐसे ही। तो ये सारी मिट्टी जो है मैंने छान कर मेरे पास ये जो ईंट वगैरह के पत्थर ऐसे ही पड़े हुए थे तो एक सर्कल सा बनाकर मैंने इसके बीच में सारी पेंसी और पिटूनिया वगैरह सारी मैंने पौध लगाई हुई है और कुछ कोलियस की कटिंग भी लगाई है। और अभी जो है मैं प्याज की पनीरी जो लाई थी वो मैंने इसमें लगा दिए हैं और कुछ जो है मूली के सीड्स भी लगा दिए हैं, जिससे कि मेरी मिट्टी भी इस्तेमाल हो जाएगी और देखने में जो है गंदगी नहीं लगेगी। तो ये मैंने सारी मिट्टी छान कर यूज़ की है। और लास्ट में मैं आपको बता रही हूँ कि अगर गिलहरी आपको तंग करती है तो उसका एक सॉल्यूशन मैंने निकाला है। तो इस तरह से पफ्ड राइस जो है मैं छत पर उनके लिए खाने के लिए रख देती हूँ, जिससे कि वो मेरे पौधे अब खाना उसने बंद कर दिए हैं। तो यहाँ पर मैंने उनके लिए एक सेपरेट जगह बनाई हुई है खाना रखने के लिए और पानी भी रखती हूँ। और ये मैंने हैंगिंग बास्केट लगा दी है। तो ये एक देसी रोज़ का प्लांट है और इस पर बहुत बड़ा और बहुत ही खूबसूरत गुलाब खिला हुआ है, ये देखिए।
तो इसको खिलने में बहुत टाइम लगता है। तो जब मैं इसको लाई थी तो इस पर छोटे छोटे फूल आते थे, लेकिन जैसे जैसे ये पुराना हो गया तो इसके जो फ्लावर्स हैं वो भी अभी बड़े निकलते हैं। तो फ्रेंड्स, आज को, आज के लिए इतना ही। और अगर आपको मेरी आज की वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ लाइक करना ना भूलें। और अगर आप मेरे चैनल पर नए हो और अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब ज़रूर करें। मिलेंगे एक और नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।